हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल STUDY FOR SSC में। गाइस, लास्ट हियरिंग यानी 29 अक्टूबर 2018 में जो हियरिंग हुई सुप्रीम कोर्ट में Ssc cgl और CHSL case में जो सीबीआई ने स्टेटस रिपोर्ट सबमिट किया था, उसको मद्देनज़र रखते हुए कोर्ट ने क्या कुछ कहा और जो भी अपडेट्स थे वो हम लोग बात कर चुके थे हमारे प्रीवियस वीडियोस के अंदर उन बारे में। मगर फिर भी उनके नीचे जब मैंने कमेंट्स देखे तो 100 ऑफ कमेंट्स में कॉमन क्वेरीज थी कि सर CHSL का क्या होगा, उसके खिलाफ तो सबूत मिले हैं या नहीं मिले हैं। तो उन सारी क्वेश्चंस जो आपके कॉमन थे उनके ऊपर हम लोग बात करेंगे। सीपीओ से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ रहे थे और जेन्युइन कैंडिडेट की तरफ से बात करने वाले भी बहुत से लोग थे। गुड और बैड न्यूज़ है या गुड न्यूज़ है, इन चीज़ों के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में लड़ाई हो रही थी। तो मुझे लगा कि आप लोगों से कुछ बातें शेयर करनी चाहिए। धीरे धीरे देखो, जैसे दोस्तों आगे टाइम जाता है वैसे वैसे कोर्ट के अंदर क्या कुछ हुआ, क्या बातें हुई, वो चीज़ें सामने धीरे धीरे निकलना चालू हो जाती हैं। तो कुछ कुछ नई बातें पता चली है कि कोर्ट के अंदर जजेस ने क्या कहा, वकील ने क्या तर्क रखे थे। तो एक एक क्वेरी में आपका आंसर करता हूँ। यहाँ से सारे कॉमन क्वेरीज मैंने यहीं पे ली हैं और यहीं पे इनका आंसर मैं आपको करूंगा जितना मुझे पता चला है अभी तक, ठीक है। जिन लोगों से बात हुई और जितना बड़े लोगों से, यानी जो जुड़े हुए हैं पिटिशनर वगैरह से, उन लोगों के ज़रिए से जो सुना वो चीज़ें मैं बताता हूँ। सबसे पहला जो टॉपिक है, जेन्युइन कैंडिडेट्स का भी तो नुकसान होगा। ये तर्क जजों के सामने काफ़ी बार रखा गया और जो थर्ड पार्टी थी वो भी काफ़ी बार रख रहे थे और शुरू से ही रख रहे थे। तो कोर्ट ने तो उनसे साफ साफ कहा कि भाई आप हर हियरिंग में आते हो और सेम बात कहते हो, आप उन जेन्युइन कैंडिडेट्स के लिए लड़ते हो जिनमें से हमें नहीं पता कि कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने चीटिंग की है, जो जेन्युइन नहीं है, ठीक है। आप उनको कैसे अलग करोगे कि ये जेन्युइन बच्चे हैं और ये जेन्युइन बच्चे नहीं हैं। मेहनत से पढ़ाई उन बच्चों ने भी की थी जिनकी कट ऑफ 1 मार्क्स से, 0.50 मार्क्स से या 2 मार्क्स से रह गई, सिर्फ इसलिए क्योंकि कुछ करप्ट बच्चे थे, कुछ चीटिंग वाले बच्चे थे जो कुछ ऑफिसर्स की मदद से जिन्होंने कट ऑफ क्लियर किया, और वो जेन्युइन बच्चा जिसने 0.0 मार्क्स से अपना कट ऑफ खो दिया, उन बच्चों की क्या गलती थी? कोर्ट का ये कहना है। तो कोर्ट कह रहा है कि कुछ एक्शन अगर हम लोग ले रहे हैं तो आप उसमें हमारा साथ दो। उसी के साथ गवर्नमेंट से कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई आप कैंसिल क्यों नहीं करते हो, आप कैंसिल करो और सारा क्रेडिट आप ले जाओ, ठीक है। हम अपने तरफ से ऑर्डर नहीं करेंगे, हम करेंगे ऑर्डर तो रहेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने कैंसिल किया, आप कैंसिल करो और क्रेडिट आप ले जाओ कि देखो हम बच्चों के साथ में हैं और गवर्नमेंट ने कैंसिल किया, गवर्नमेंट का करप्शन के खिलाफ है, तो ठीक है। तो उसी से रिलेटेड कल न्यूज़ आई थी कि गवर्नमेंट से उनका व्यू मांगा, यानी कोर्ट ने अपना व्यू बता दिया है कि भाई हम कैंसिलेशन के फेवर में है। और उसी के साथ साथ जब वकीलों ने कहा कि भाई आप एक काम करो, आप छाट लो ना तकनीकें लगा के, जो बच्चे जो ऑनलाइन एग्जाम के अंदर जिन्होंने चीटिंग की थी उनको आप अलग कर लो, थोड़ा फर्दर इन्वेस्टिगेशन कर लो। तो उस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई सीबीआई तो क्या, उनके नज़र में ऐसी कोई भी एजेंसी नहीं है जो ऑनलाइन एग्जाम के अंदर कितनी चीटिंग हुई है इसका पता लगा सके और हर उस बच्चे तक पहुंच सके जिसने चीटिंग की है। इसलिए ये कहना कि भाई आप उसमें जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं उसमें चीटिंग वाले और अच्छे वाले छाँट लो, तो ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, इसलिए एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट का जेन्युइन कैंडिडेट के बच्चों की तरफ से जो लोग बोल रहे थे उनको ये जवाब था। और कोर्ट से भी ये गवर्नमेंट से भी उसने कहा है कि हम कैंसलेशन के फेवर में हैं, आप क्या कहते हो, आप क्रेडिट ले रहे हो या फर्दर हम कुछ एक्शन ले, इसका जवाब वो नेक्स्ट हियरिंग में देंगे। नेक्स्ट हियरिंग कब है, नेक्स्ट मंथ में, वो भी मैं आप लोगों को अभी थोड़ी देर में बता दूंगा, ठीक है। तो मैक्सिमम चांसेस है कि सुप्रीम कोर्ट अगर गवर्नमेंट नहीं कैंसिल करता है तो सुप्रीम कोर्ट खुद ही इसको ऑर्डर दे के कैंसिल करवा दे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे ज़्यादा जो कि सर Ssc CHSL 2017 का क्या, क्योंकि जो न्यूज़ थी कल की उसमें तो सिर्फ Cgl mains के बारे में बताया गया था, तो CHSL क्यों कैंसिल होगा? तो बच्चों CHSL में STF report है, उसके अलावा रिमोट एक्सेस के 90 स्क्रीनशॉट CBI के पास है और कोर्ट में है जजों के सामने, इसलिए CHSL का एग्जाम भी कैंसिल होना है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। 90 स्क्रीनशॉट्स वहां पर CHSL के भी मौजूद हैं। रही बात CPO और अदर एग्जाम की, तो CPO का कोई भी सबूत वहां पर अभी प्रोवाइड नहीं किया गया है या फिर दूसरे किसी भी एग्जाम का। अगर इनके भी प्रूफ्स वहां पर इसी बहती गंगा में हाथ धोने के लिए पहुंचा दिए जाएं और एक तर्क रखा जाए कि भाई वेंडर तो यही था, एग्जाम का कस्टोडियन भी तो यही था, तो भाई इसने यहाँ भी चीटिंग करवाई होगी, ये तो पूरी तरह से करप्ट आदमी मालूम पड़ता है। अभी एक और न्यूज़ आपको बता दूं मैं, खुराना साहब जो हैं उनका भी टेन्योर जो बढ़ाया गया है उसके भी खिलाफ केस कर दिया गया है और उसकी नेक्स्ट हियरिंग है 30 नवंबर को कि भाई जब इनका रिटायरमेंट का एज हो गया है तो ज़बरदस्ती इनको क्यों पाल के रखा जा रहा है Ssc के अंदर, ठीक है। तो खुराना साहब का भी 30 नवंबर को जो कुछ होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले हमारी Ssc की एक और हियरिंग होगी तो उसमें क्या अपडेट्स होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो होप कि आपको क्लियर होता चल रहा होगा कि क्या बातें हैं। अब जो बच्चे जेन्युइन कैंडिडेट्स के नाम से रो रहे हैं, देखो एक बात मैं आपको बताऊं, आपके एज का तो नुकसान होगा नहीं, क्योंकि एज के लिए बहुत बच्चे बोल रहे हैं कि भाई उनका एज चला गया, उसका क्या, एज का नुकसान नहीं होगा। जिन बच्चों ने Cgl या CHSL का 2017 का फॉर्म फिल किया था उन्हीं बच्चों को वापस से एग्जाम देने का यहाँ पर मौका मिलेगा। हाँ, बस ये चीज़ में थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है कि जो बच्चों ने 2017 में एब्सेंट किया था टायर 1 का एग्जाम, क्या उनको भी दोबारा यहाँ पर टायर 1 का एग्जाम देने का मौका मिलेगा? ये एक क्वेश्चन है जिसका आंसर हमें टाइम के साथ में मिल जाएगा। मगर ये आप मत सोचो कि हमारी एज तो वो लास्ट ईयर थी, अब कैंसिल हो गया तो हम एज का क्या करेंगे। तो आपको एज का इशू नहीं होगा क्योंकि आपने उस टाइम अप्लाई किया था, आपकी तो गलती नहीं है कि चीटिंग हुई थी, वो चीटिंग जो वेंडर वगैरह था उनकी जिम्मेदारी थी कि किस तरह से अच्छे से करवाया जाए तो आपका एज का नुकसान नहीं होगा। नुकसान किसका होगा? देखो, जो बच्चों ने MTS बच्चे से एग्जाम में बच्चे 20 लाख 25 लाख दे रहे थे, Ssc को Notice देके बताना पड़ा कि भाई हमारी तरफ से कोई आपको कॉल करके नहीं पैसे मांग रहा है तो आप किसी को मत दो। तभी भी बच्चे 20-25 लाख 40 लाख तक यहाँ तक बच्चों ने बताया कि MTS के लिए उनको कॉल आते थे। तो आप बताओ मुझे, Cgl के लिए भी तो बच्चों ने 20 लाख 40 लाख 50 लाख चीटिंग वाले बच्चों ने किए होंगे, भर के दिए होंगे। तो अब उनकी कितनी जल रही होगी जब उनको ये पता चल रहा है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो रहा है, तो वो तो बच्चे रोएंगे ही ना। और मुझे तो यहाँ तक भी डाउट आता है कि कोर्ट तक जो बच्चे पहुँचे हैं, यानी जो आदमी 30-40 लाख रुपए खर्चा करके जो पास हुआ होगा Cgl का एग्ज़ाम, क्या वो कोर्ट में नहीं लड़ रहा होगा कि भाई हम तो जेन्युइन है, हम तो जेन्युइन है। ठीक है, मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, हस्तक्षेप नहीं कर रहा हूँ, बस मैं एक अपना ओपिनियन रख रहा हूँ। हो सकता है आप अग्री करो या नहीं भी करो। तो जो बच्चों ने 30-40 लाख रुपए दिए हैं, अब वो एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा। लगभग CHSL में 4000 बच्चों का कुछ पता चला कि इन्होंने चीटिंग की थी, और कितने होंगे वो नहीं बता सकते, इसलिए एग्ज़ाम कैंसिल करने के फेवर में है सुप्रीम कोर्ट। तो जिन बच्चों ने इतना इतना पैसा भरा हुआ है, अब उनका एग्ज़ाम कैंसिल होगा तो क्या हालत होगी इन बच्चों की, ठीक है। और उसके बाद जो अभी नेक्स्ट हमारा होगा एग्ज़ाम 2018 का, जो न्यू वेंडर एग्ज़ाम करवाएगा, यहाँ पर भी कट ऑफ के नीचे जाने के चांसेस है, क्योंकि न्यू वेंडर होगा तो इतना करप्ट तो फिलहाल अगर होगा भी बाद में तो बाद में होगा, शुरू में तो नहीं होगा। और हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि काफ़ी अच्छे से हो, क्योंकि इतना सब कुछ इशू हुआ है। और कहीं ना कहीं 10% अगर करप्शन बचता है तो जिन बच्चों ने यहाँ इतना पैसा गंवाया है, क्या उनकी डेयरिंग होगी कि वापस से वो लोग यहाँ पर आए न्यू वेंडर के पास और वापस से उनको 30-40 लाख रुपए ऑफर करें? क्या करोड़ों रुपए लेके बैठे हैं बच्चे कि वहाँ पर भी उन्होंने 30-40 लाख रुपए वेस्ट किया, अब न्यू वेंडर के पास आ रहे हैं, फिर भी आ रहे हैं, उनके पास अगर होगा भी पैसा तो वो लोग कितना डरेंगे कि भाई ये भाई अभी अभी न्यू वेंडर आया है, कहीं इसका भी कोई स्क्रीनशॉट सामने ना आ जाए, ये भी कैंसिल ना हो जाए। तो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए ये एग्ज़ाम, कौन सा 2018 का जो Cgl होगा या फिर Cgl CHSL जो 2017 का कैंसिल होकर दोबारा होगा, तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इसको मैं आपको बोलूँगा कि फिजूल में वेस्ट मत करो। नेक्स्ट हेयरिंग डेट पहले मैं बता देता हूँ आपको, नहीं तो बाद में भूल जाऊँगा। 13 नवंबर, अभी तक जितनी जानकारी है उस हिसाब से 13 नवंबर टेंटेटिव रखी गई है, आगे पीछे हो सकती है, मगर अभी जो डिसाइड हुआ है वो है 13 नवंबर 2018, ठीक है। इसके अलावा जो सीबीआई की इंक्वायरी चल रही है, जो वकीलों ने कहा था कि भाई सीबीआई इंक्वायरी, क्योंकि अभी स्टेटस रिपोर्ट सीबीआई ने बताया है अपना, तो स्टेटस रिपोर्ट के बाद सीबीआई का कहना है कि अभी उनको फर्दर 6 मंथ के आसपास लगेगा और इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। तो वकीलों ने कहा कि भाई बोथ साथ में चलने दो आप लोग, है ना, कि 6 महीने तक एग्ज़ाम भी का जो प्रोसेस है वो भी इस तरह से चलने दो और सीबीआई इंक्वायरी भी चल रही है चलने दो, आखिरी में पूरी तरह से करप्ट अगर पाया जाएगा तब आपको जो फर्दर एक्शन लेना होगा वो लिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई स्टेटस रिपोर्ट से और अभी तक जितनी जानकारी मिली है इसी से पता चल रहा है कि एग्ज़ाम के अंदर चीटिंग हुई है, क्वेश्चन पेपर लीक हुए हैं, कस्टडियन की गलती है, तो फिर वापस से फिर पूरी 6 महीने का प्रोसेस चला जाए और वो बच्चों को वापस से एक उम्मीद के तौर पर रखा जाए, प्रोसीजर आगे बढ़ाई जाए और 6 महीने के बाद में वापस कैंसिल किया जाए तो बच्चों को तो और ज़्यादा परेशानी होगी। उससे अच्छा है कि अभी ही कैंसिल कर दिया जाए और प्रोसीजर को आगे बढ़ाया जाए तो बच्चों को थोड़ी सी कम परेशानी हो। और साफ साफ कह दिया कि we will not allow a single person to get benefited from this. ठीक है, एकदम स्ट्रिक्ट है इस मामले में सुप्रीम कोर्ट कि एक भी बच्चे को वो अलाउ नहीं करेगा कि उसको चीटिंग के ज़रिए से गवर्नमेंट का हिस्सा बने। इसके पहले जो कुछ हुआ वो हुआ। ठीक है, और भी क्या इंपॉर्टेंट अपडेट होंगी वो आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हो, मैं आपको बताऊंगा, या फिर कोई नई चीज़ मुझे पता चलती है तो मैं भी आपको इन्फॉर्म करूंगा। और एक सजेशन देना चाहूँगा कि बच्चों सिर्फ Ssc के भरोसे पर मत बैठो, आपके स्टेट लेवल के बहुत सारे फॉर्म्स निकलते रहते हैं या कोई दूसरे फॉर्म निकलते हैं, टाइम टू टाइम आप उनको भी फिल करते रहो। आपके हाथ में इस वक्त एक जॉब होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, यानी आपके घर में रोज़गार आ जाएगा। ठीक है, तो आप दूसरे भी फॉर्म्स भरो और साथ ही साथ Ssc भी करो, क्योंकि देख रहे हो आपका भरोसा नहीं है कि 2017 कब तक चलेगा। Cgl ये एमटीएस 2016 का था, 2019 आने वाला है, अभी तक उसकी ज्वाइनिंग ही चल रही है, यानी 3-3 साल का प्रोसेस। तो आप एक दूसरा भी सिलेक्शन अपने हाथ में लेके रखोगे तो ये आपके लिए ही काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है। ठीक है, तो अभी तक जितनी जानकारी मिली थी वो सारी बातें मैंने आपको बता दी, आपके साथ शेयर की। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके कुछ क्वेश्चन होगा तो पूछ सकते हो। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं, उसी से आपको हमारे हर नए वीडियो का Notification मिलेगा। टाइम टू टाइम मैं आपको हर नई अपडेट देता रहता हूं Ssc की, वो भी आपको मिलती रहेगी। उसके अलावा जो हम लोग स्टडी भी स्टार्ट करने वाले हैं तो उसकी भी वीडियोज़ आपको मिलेंगी। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, bye bye.